Hello friends, welcome to back my channel. आज आज फिर से मैं आप लोग के छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए healthy and weight gain recipe लेके आई हूँ, जिसे आप ब्रेकफास्ट या तो फिर लंच में बना के इसे दे सकते हैं। और इसे बनाना काफ़ी आसान है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस हेल्दी एंड टेस्टी recipe को बनाना काफ़ी आसान है और आपके बच्चों के अंदर जो वज़न का कमी होता है वो तेज़ी से बढ़ने लगेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस हेल्दी एंड टेस्टी recipe बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे पैन को बिठा देंगे और जैसे पैन गर्म होने लगे आ, इसके अंदर में मिला देंगे बड़ा एक चम्मच बराबर यहाँ पे हम सूजी और साथ ही में मिला देंगे यहाँ पे पाँच से छः पीस मखाना और दोनों चीज़ों को मिलाते हुए हल्का सुनहरा गोल्डन आने तक इसे फ्राई कर लेंगे। बच्चे को मखाने खाना बहुत ही पसंद होता है। अगर इस तरीके से आप मखाना बच्चों को देंगे तो बच्चों को बहुत ही अच्छा भी लगेगा और साथ ही में इनका वज़न तेज़ी से बढ़ने लगेंगे। तो देखते ही देखते यहाँ मैंने दो मिनट भून लिया है। तो यहाँ पे सूजी में कलर चेंज होने लगे हैं। जैसे मखाने और सूजी का कलर चेंज होने लगे, यहाँ पे हम मिला देंगे आधा ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा दूध। आप दूध का जगह में यहाँ पे पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप दूध मिलाएंगे तो ज़्यादा ये जो food है टेस्टी एंड हेल्दी बन के तैयार होगा। आधा गिलास से ज़्यादा हमने यहाँ पे दूध मिला दिया है। अब साथ ही में दो काजू मिला देंगे और यहाँ पे मिठास के लिए हम आठ से दस पीसेस यहाँ पे किशमिश का मिला देंगे। आप किशमिश का जगह में जाजरी पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन किशमिश मिला देंगे तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होगा और इसके अंदर में जो स्वीटनेस है वो भी इस food में मिल जाएगा। तो ये सारा ड्राई फ्रूट मिलाने के बाद में चलाते हुए कुछ देर हम कुक करेंगे और सारा दूध को हम सुखा लेंगे। हमने यहाँ पे लगभग टोटल इसे पकाने के लिए तीन से चार मिनट का समय लिया है। तो देखते ही देखते सारा सूजी और मखाना दूध को सोख कर लिया है और धीरे धीरे इसका थिकनेस गाढ़ा होने लगा है। इस तरह से हम चलाते हुए लगातार पकाएंगे। सारा दूध को एब्जॉर्ब कर लिया है सूजी और मखाने ने, तो ये गाढ़ा फॉर्म में आने लगा है। अब इसे गैस का फ्लेम को ऑफ करते हुए ठंडा होने देंगे तो ये और ज़्यादा गाढ़ा होने लगेगा और ये बन के रेडी होगा। इस तरह से चलाते हुए हमने सारा दूध को सुखा लिया है और सारा प्यूरी को हमने यहाँ पे गाढ़ा आ, कर लिया है ठंडा करते हुए, और ये और ज़्यादा गाढ़ा फॉर्म में आ चुका है। अब इसे हम मिक्सी जार में मिलाते हुए आ, दो से तीन बार चला लेंगे और इसे फाइन सा प्यूरी बना लेंगे।
तो हमने मिक्सी को दो से तीन बार चला लिया है और ये प्यूरी फॉर्म में आ चुका है। और आपको ज़्यादा गाढ़ा लगे तो थोड़ा सा दूध मिला दीजिएगा। अगर ज़्यादा से अगर आपको गाढ़ा ही खिलाना हो तो इसमें दूध ना मिलाए। तो यहाँ पे सर्व करने के लिए बॉल में रेडी हो चुका है। आप इस हेल्दी एंड टेस्टी recipe को यहाँ पे मॉर्निंग या तो फिर लंच में दे सकते हैं और सात महीने से ऊपर के बच्चे को आप इस food को खिला सकते हैं। अगर आपको इस हेल्दी एंड टेस्टी recipe पसंद आया हो तो आप भी अपने बच्चों में ज़रूर ट्राई करें। और आ, मेरे चैनल पे पहले बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर करें और लाइक का बटन प्रेस करना ना भूलें। तो thanks for watching my video. Bye bye friends.